हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं neeraj kumar kaithal और आप देख रहे हैं for nurses preparation YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Intracellular fluid और Extracellular fluid क्या होते हैं और इन दोनों के बीच क्या इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस हैं। इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि इस टॉपिक से अक्सर कौन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और उनके आंसर्स जानने के बाद लगभग लगभग आपका ये टॉपिक क्लियर हो जाएगा, because हर एक नंबर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत ही वैल्यूबल होता है। हमें कुछ भी ऐसी टॉपिक को नहीं छोड़ना है कभी भी जहां से आप जानते हैं कि क्वेश्चंस क्या आने वाला है और आप उसे नज़रअंदाज करेंगे तो आपका सिलेक्शन हो सकता है कि एक नंबर से या फिर कुछ नंबरों से रह जाए। इसलिए हमारी पूरी कोशिश है कि हम इस चैनल पर for nurses preparation YouTube channel पर उन टॉपिक्स को भी कवर करें जहां से कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में अक्सर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एक जनरल इंट्रोडक्शन की कि Intracellular fluid और Extracellular fluid आखिर है क्या, और इसी के साथ साथ हम इन दोनों के बीच में डिफरेंसेस को भी कंपेयर करते चलेंगे। सबसे पहला पॉइंट आता है Intracellular fluid का। It is found within the cell of the body. हमारे शरीर की जितनी भी कोशिकाएं हैं उन सभी कोशिकाओं के अंदर या फिर किसी कोशिका के अंदर यदि कोई फ्लूइड पाया जाता है तो आप उसे सिंपली Intracellular fluid कहेंगे। याद रखिएगा, Intracellular fluid, आई का मतलब होता है inside, inside the cell, intracellular fluid found inside the cell. और फिर उसके बाद हम बात करते हैं Extracellular fluid क्या होता है, तो आप कहेंगे फाउंड आउटसाइड द सेल. कोशिका के बाहर जितने भी प्रकार के लिक्विड या फ्लूइड पाए जाते हैं सभी को आप Extracellular fluid का नाम देंगे। कोशिका के अंदर पाए जाने वाले सभी प्रकार के लिक्विड को, फ्लूइड को आप कहेंगे Intracellular fluid, जबकि कोशिका के बाहर पाए जाने वाले सभी प्रकार के फ्लूइड्स को आप कहेंगे Extracellular fluid. अब हम बात करते हैं डिफरेंसेस के बीच में उस पॉइंट की जहां से कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में अल्टरनेटिवली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Very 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 most important, आपको बताना है कि Intracellular fluid के अंदर सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला कैशन कौन सा है, तो आप कहेंगे पोटेशियम।
Intracellular स्पेस में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला कैशन है पोटेशियम, जबकि Extracellular fluid के अंदर सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाने वाला कैशन है सोडियम। सोडियम के बारे में हम सभी जानते हैं कि इसका हमारे शरीर में जो नॉर्मल वैल्यू होता है वो होता है 135 से 145 MEQ पर एल और इसका मुख्य कार्य होता है कि ये शरीर के अंदर फ्लूइड को बाउंड करके रखता है। आप ये सिंपली समझ लीजिए कि सोडियम और वाटर दोनों दोस्त हैं। जहां सोडियम होगा वाटर इसके साथ ही रुकेगा, सोडियम के साथ वाटर हमेशा रहेगा। सोडियम शरीर से बाहर जाएगा तो वाटर भी शरीर से बाहर चला जाएगा। आपने देखा होगा सोडियम यानी नमक NaCl जब बॉडी में बढ़ जाता है तो पर्सन में हाइपरटेंशन होता है और हाइपरटेंशन की कंडीशन में पर्सन में एडिमा भी देखने को मिलती है। ऐसी कंडीशन में हम मैनेज करने के लिए जब सोडियम को बाहर निकालने के लिए लूप डायरेटिक्स या अदर मेडिकेशंस का इस्तेमाल करते हैं, फ्रूसेमाइड आदि का, तो उसके साथ आ, सोडियम बाहर निकलता है, साथ साथ वाटर भी निकल जाता है और हाइपरटेंशन कंडीशन मैनेज हो जाती है। पोटेशियम के बारे में हम जानते हैं कि ये हार्ट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्सटेंस है, सबसे ज़्यादा मात्रा में ये बनानास के अंदर पाया जाता है और हमारे बॉडी के अंदर नॉर्मल पोटेशियम लेवल होता है 3.5 से 5.2। इस क्वेश्चन को आप जरूर स्टार मार्क कर लीजिएगा। Inside the cell major cation potassium and outside the cell major cation sodium. Next point पे हम बात करते हैं मेजर आयन इन फॉस्फेट। आजकल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का लेवल थोड़ा बढ़ गया है, इस वजह से मोस्टली पहले ये क्वेश्चंस पूछे जाते थे दोनों, लेकिन कई बार अब ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कंफ्यूज करने के हिसाब से कि Intracellular fluid में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला एनायन कौन सा है, तो आपको बताना है फॉस्फेट। और यदि पूछ लिया जाए कि Extracellular fluid के अंदर सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला एनायन कौन सा है, तो आपको कहना है क्लोराइड। सिंपली याद रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं constituents two two by third of the total body fluid in adults. हमारे शरीर में जितना भी फ्लूइड है, हम ये तो बात जानते हैं कि हमारे शरीर के कुल वजन का लगभग 60% हिस्सा पानी का बना होता है। मान लीजिए किसी पर्सन का वजन अगर 50 किलो है तो उसके अंदर 30 किलो के लगभग 30 किलो के आसपास पानी होगा। तो हम सिंपली कह सकते हैं कि इस पानी का दो बटा तीन भाग, तीस के जी का दो बटा तीन भाग जो है वो Intracellular fluid की वजह से है, कोशिकाओं में पाए जाने वाले तरल की वजह से है। यानी इसका आप दो बटा तीन भाग अगर करें तो लगभग बीस के जी के आसपास आ जाएगा। यानी कि हमारी कोशिका के अंदर, यदि हमारे शरीर के अंदर मान लीजिए जो टोटल फ्लूइड है उसका दो बटा तीन हिस्सा कोशिकाओं के अंदर मौजूद रहता है, जबकि एक बटा तीन भाग कोशिकाओं के बाहर मौजूद रहता है। Extracellular fluid का टोटल अमाउंट होता है एक बटा तीन of total body fluid and intracellular fluid का टोटल अमाउंट होता है टू बटा three of the total body fluid. अब हम बात करते हैं Extracellular fluid से ही जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स की with example. Extracellular fluid यानी कोशिका से बाहर पाया जाने वाला फ्लूइड। सबसे पहला इसमें एग्जाम्पल है interstitial fluid. Interstitial fluid in between the cell and outside the blood vessel, example lymph. Interstitial का सिंपली आप मतलब समझिए, ये मान लीजिए एक सेल है, ये न्यूक्लियस है, ये दूसरी सेल है, ये इसका न्यूक्लियस है। अब इन दोनों सेल्स के बीच में, इन दोनों कोशिकाओं के बीच में जो लिक्विड पाया जाएगा, तरल पाया जाएगा, जिसे मैं ग्रीन कलर से बनाने की कोशिश कर रहा हूं, तो ये फ्लूइड जो है इंटरस्टिशियल फ्लूइड कहलाएगा। दो कोशिकाओं के बीच पाया जाने वाला फ्लूइड इंटरस्टिशियल फ्लूइड कहलाता है। इसका एग्जाम्पल होता है लिम्फ। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंट्रावेस्कुलर फ्लूइड की। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं इंट्रावेस्कुलर फ्लूइड की, यानी वेसल्स के अंदर पाया जाने वाला फ्लूइड। और हम सभी जानते हैं हमारी वेसल्स के अंदर ब्लड पाया जाता है, तो इसका एग्जाम्पल होगा ब्लड। यहाँ पर एग्जाम्पल लिम्फ था, दो सेल्स के बीच पाया जाता था, लेकिन ब्लड वेसल्स के बाहर पाया जा रहा था, और इंट्रावेस्कुलर फ्लूइड है जो वेसल्स के अंदर पाया जाता है। अब बात करते हैं next transcellular transcellular fluid. Transcellular fluid consist of cerebrospinal fluid, pleural peritoneal and synovial fluid. Transcellular fluid के अंदर हम एग्जाम्पल के रूप में जानते हैं सी एस एफ यानी सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड, जो कि हमारे ब्रेन में पाया जाता है। और नेक्स्ट आता है प्लूरल फ्लूइड, जो कि हमारे लंग्स के चारों तरफ पाए जाने वाली प्लूरल जो स्पेस है, लंग्स मेम्ब्रेन और प्लूरल मेम्ब्रेन के बीच की जो कैविटी होती है वहाँ पाया जाता है। पेरिटोनियल फ्लूइड होता है जो हमारी पेरिटोनियम लेयर होती है, जो कि हमारे एब्डोमिनल ऑर्गन्स को कवर करके रखती है, वहाँ पाया जाता है। साइनोवियल फ्लूइड हमारा साइनोवियल जॉइंट्स के अंदर पाया जाता है। इस प्रकार से ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स थी और आई होप इंट्रासेल्यूलर और Extracellular fluid के बारे में आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की दृष्टि से ये सभी पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिए। Thanks for watching and please subscribe our YouTube channel. It's name for nurses preparation. All the best.